आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा प्रश्न है, श्वेत कला संबंध प्रकाश 400 नैनोमीटर से 780 नैनोमीटर एक double slit से भेजा जा रहा है, जैसा कि चित्र में हमें दिखाया गया है। स्लिटों के बीच की दूरी 0.5 मिलीमीटर है तथा उनमें 50 सेंटीमीटर की दूरी पर एक पर्दा रखा गया है। पर्दे में केंद्रीय स्थान से 100 मिलीमीटर दूरी पर एक छोटा छिद्र है। छिद्र से आते प्रकाश में कौन से तरंगदैर्घ्य नहीं होंगे? कौन से तरंगदैर्घ्य प्रकाश की अधिक तीव्रता वाले होंगे? ठीक है, इसका क्या मतलब है कि हमें एक रेंज दिया हुआ है, प्रकाश स्रोत का मतलब दिया हुआ है 400 नैनोमीटर से कितना? 780 नैनोमीटर तक। ठीक है, ये double slit से भेजा जा रहा है, जैसा कि यहाँ पे हमें, यहाँ पे हम देख रहे हैं। ठीक है, यहाँ से ये भेजा जा रहा है। ठीक है, और एक यहाँ पे पर्दे पे क्या कर दिया गया है, एक छिद्र कर दिया गया है। अब बोला जा रहा है कि कौन से तरंगदैर्घ्य नहीं होंगे। कौन से तरंगदैर्घ्य नहीं होने का क्या मतलब है कि नहीं होने का मतलब है कि वहाँ पे अदीप्त फ्रिंज मिलेंगे, और कौन से तरंगदैर्घ्य के पास अधिक तीव्रता वाले होंगे, मतलब दीप्त फ्रिंज। ठीक है, तो इन दोनों के लिए हम देखेंगे कि कौन कौन से तरंगदैर्घ्य होंगे या नहीं होंगे। ठीक है, हमें दिया गया है स्लिटों के बीच की जो दूरी है ये शून्य दशमलव पाँच दी हुई है, तो मतलब डी बराबर हमें दिया हुआ है शून्य दशमलव पाँच मिलीमीटर। तो इसे अगर हम मीटर में बदलेंगे तो हो जाएगा शून्य दशमलव पाँच गुने दस की घात माइनस तीन मीटर। ठीक है, और दिया हुआ है कि उससे 50 सेंटीमीटर की दूरी पर पर्दा रखा गया है, यानी स्लिट से जो पर्दे के बीच की दूरी है इसे कैपिटल डी से सूचित करते हैं, ये दिया हुआ है 50 सेंटीमीटर। इसे मीटर में बदलेंगे तो ये हो जाएगा पचास गुने दस की घात माइनस दो मीटर के बराबर। ठीक है, अब बोला जा रहा है पर्दे से केंद्रीय स्थान एक मिलीमीटर दूरी पर एक छोटा छिद्र है। ठीक है, यहाँ पे जैसे कि देख रहे हैं, यहाँ पे ये एक मिलीमीटर पे एक छिद्र है। ठीक है, तो अगर हम देखें कि कहाँ जहाँ पे तरंग दैर्घ्य नहीं होगा, मतलब अगर अदीप्त फ्रिंज के लिए हम देखें पहले स्थिति में, ठीक है, अदीप्त फ्रिंज के लिए, ठीक है, तो इसके लिए फॉर्मूला होता है हमारे पास वाई एन बराबर टू एन प्लस वन बटा दो गुने लैम्डा एन इंटू डी बटा डी। समीकरण एक मान लेते हैं। यहाँ से अगर हम लैम्डा एन निकालेंगे, एन क्या है यहाँ पे पूर्णांक एक दो तीन इस तरह से फ्रिंजों की जो संख्या होती है, तो लैम्डा एन अगर हम निकालेंगे तो ये हो जाएगा दो बटा दो N plus one into D बटा डी इंटू वाई एन। ठीक है, ये आ जाएगा। अगर हम एन बराबर वन के लिए देखें, एन बराबर वन के लिए, तो इसके लिए लैम्डा वन हमारा कितना आ जाएगा, लैम्डा वन बराबर हो जाएगा दो बटा एन का मान यहाँ पे एक रखेंगे तो ये हो जाएगा दो गुने एक जोड़ एक, डी का मान हमें दिया हुआ है प्रश्न से शून्य दशमलव पाँच गुने शून्य दशमलव पाँच गुने दस की घात माइनस तीन गुने वाई एन वाई एन का मान कितना दिया हुआ है? ये हमारा क्या है? ये हमारा वाई एन है, ठीक है? कितने दूरी पे हमें मतलब ये जो छिद्र किया गया है, इसे हम वाई एन से सूचित कर रहे हैं। तो ये यहाँ पे वाई एन कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा एक गुने दस की घात माइनस तीन बटा डी का मान कितना है? पचास गुने दस की घात माइनस दो, ठीक है? जब इसे हल करेंगे तो लैम्डा वन हमारे पास आ जाएगा छः सौ सड़सठ नैनोमीटर के बराबर, ठीक है? ये आ गया हमारा लैम्डा वन। अगर एन बराबर दो देखें, एन बराबर दो के लिए तो इसके लिए लैम्डा टू हमारे पास आ जाएगा दो बटा, यहाँ पे फिर दो रखेंगे, दो दूना चार, एक पाँच हो जाएगा तो दो बटा पाँच गुने शून्य दशमलव पाँच गुने दस की घात माइनस तीन, ठीक है? गुने एक गुने दस की घात माइनस तीन बटा पचास गुने दस की घात माइनस दो। बाकी चीज़ें क्या रहेगी? जैसा यहाँ पे हमने जो वैल्यू दी है, ठीक है, वही रहेगा। तो यहाँ से ये आ गया, यहाँ से आ जाएगा लैम्डा टू बराबर आ जाएगा दो बटा पाँच। इसे जब हल करेंगे तो ये आ जाएगा गुने दस की घात माइनस छः के बराबर। तो यहाँ से ये आ जाएगा चार सौ नैनोमीटर, ठीक है। तो लैम्डा टू कितना आ गया हमारा? चार सौ नैनोमीटर, ठीक है। लैम्डा वन और लैम्डा टू हमने निकाल लिया। तो यहाँ पे प्रश्न में पूछा जा रहा है पहले पार्ट में कि कौन से तरंग दैर्घ्य नहीं होंगे, ठीक है। तो अदीप्त फ्रिंज में कौन कौन से तरंग दैर्घ्य आ रहे हैं? लैम्डा वन मतलब यहाँ पे छः सौ सड़सठ नैनोमीटर और 400 नैनोमीटर के जो मतलब जो हमारा रेंज दिया गया है तरंग दैर्घ्य का, ठीक है, उसमें ये दोनों आ रहे हैं, मतलब अदीप्त फ्रिंज के लिए हमने निकाला है तो ये दोनों तरंग दैर्घ्य नहीं आएँगे, ठीक है। अगर हम लैम्डा थ्री निकालेंगे तो इन दोनों के रेंज में नहीं आएगा, इसलिए लैम्डा थ्री हम नहीं लेंगे, ठीक है। तो दो तरंग दैर्घ्य ऐसे होंगे जो यहाँ पे नहीं होंगे, ठीक है। अब दूसरे पार्ट में बोला जा रहा है कि कौन से तरंग दैर्घ्य के प्रकाश की अधिक तीव्रता वाले होंगे, मतलब दीप्त फ्रिंज के लिए हमें देखना है, ठीक है। तो दीप्त फ्रिंज के लिए अगर हम देखें बी पार्ट में, तो इसके लिए फॉर्मूला होता है वाई एन बराबर एन लैम्डा एन डी बटा डी, ठीक है। यहाँ से अगर लैम्डा एन निकालेंगे तो लैम्डा एन बराबर हो जाएगा वाई एन डी बटा एन डी के बराबर, जहाँ पर एन फिर से क्या है, पूर्णांक है एक दो तीन इस तरह से। तो यहाँ से अगर हम लैम्डा निकालें, ठीक है, लैम्डा, तो यहाँ से कितना हो जाएगा, एक के लिए निकालेंगे अगर तो ये हो जाएगा वाई एन एक गुने दस की घात माइनस तीन है गुने डी का मान है शून्य दशमलव पाँच गुने दस की घात माइनस तीन बटा एन का मान कितना रखेंगे, एक गुने दस की घात, ये डी हमें दिया हुआ है पचास गुने दस की घात माइनस दो, ठीक है। जब इसे हल करेंगे तो जो लैम्डा आएगा, लैम्डा वन, ये आ जाएगा हमारा शून्य दशमलव पाँच गुने दस की घात माइनस चार बटा पचास, ठीक है? ये गुना वन हो जाएगा तो ये फिफ्टी रहेगा। तो यहाँ से जो तरंग दैर्घ्य आएगा वो कितना आ जाएगा? एक हज़ार नैनोमीटर, ठीक है? एक हज़ार नैनोमीटर आ जाएगा। अब लैम्डा टू अगर हम निकालेंगे एन बराबर दो के लिए, ठीक है? तो लैम्डा टू कितना आ जाएगा? लैम्डा टू आ जाएगा एक बटा दो गुने दस की घात माइनस चार के बराबर, ये आ जाएगा पाँच सौ नैनोमीटर के बराबर, ठीक है? तो लैम्डा टू कितना आ गया? पाँच सौ नैनोमीटर, ठीक है? एन बराबर दो हमने ये वाले ऊपर में जो फॉर्मूला लिखा है दीप्त फ्रिंज के लिए, इसमें डालेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा लैम्डा टू पाँच सौ नैनोमीटर। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हमारा रेंज दिया गया था वो कितना दिया गया था, चार सौ से सात सौ अस्सी नैनोमीटर के लिए। तो अगर दीप्त फ्रिंज के लिए निकालेंगे तो लैम्डा टू क्या हो जा रहा है हमारा, बड़ा इस रेंज में नहीं आ रहा है तो ये तो हमारा नहीं होगा। दूसरा लैम्डा टू अगर हम देखें तो ये 500 नैनोमीटर आ रहा है, ठीक है? तो ये उसके रेंज में आ रहा है तो दीप्त फ्रिंज हमें कहाँ मिलेगी? मतलब जहाँ पे हमें अधिकतम तीव्रता मिलेगी वो लैम्डा टू बराबर पाँच सौ नैनोमीटर मतलब ये तरंग दैर्घ्य उससे पास होगी, ठीक है? तो ये हमारे दूसरे पार्ट का आंसर हो जाएगा, ठीक है? और पहले पार्ट का आंसर क्या हो जाएगा? आ, कौन से तरंग दैर्घ्य के प्रकाश अधिक तीव्रता वाले होंगे तो वो क्या हो जाएँगे? 500 नैनोमीटर वाले। और कौन से तरंग दैर्घ्य नहीं होंगे तो कौन कौन से तरंग दैर्घ्य नहीं होंगे जिससे हम अदीप्त के लिए निकालें छः सौ सड़सठ नैनोमीटर और 400 नैनोमीटर। तो ये हमारे प्रश्न का उत्तर है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।